हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सभी? आई होप आप सब अच्छे होंगे और मैं भी बहुत अच्छी तो आज का वीडियो कुछ इस प्रकार है। आज मैं बनाने जा रही हूँ जलेबी और वो भी एक कप मैदे से, एक कप मैदा और एक कप चीनी से आप देख सकते हैं कि कितनी ढेर सारी जलेबी बनकर तैयार हो गई है। तो आइए देखते हैं कि इसको हम कैसे बनाते हैं। तो इसके लिए और हमें कौन कौन सी सामग्री की ज़रूरत होगी। तो हमने ले लिया है एक कटोरी चीनी। आप कोई भी बर्तन सेट कर सकते हैं, कप, कटोरी, बस ये है कि जो आप सेट करें उसी के मेज़रमेंट से आप बाकी सारी चीज़ें भी लें। तो हमने एक कटोरी चीनी ले ली है। एक कटोरी चीनी के लिए हम इसमें डाल देंगे आधा कटोरी पानी। अगर आपने दो कटोरी चीनी ली है तो आप उसमें एक कटोरी पानी यूज करिए। अब हमने एक इलायची ले ली है। इलायची को तोड़कर हम डाल देंगे। इलायची का फ्लेवर थोड़ा सा अच्छा लगता है, इसलिए आप ज़रूर इसको ऐड करिएगा। और आप, अगर आपके पास केसर के धागे हैं तो वो भी आप इसमें ज़रूर ऐड करिएगा। अब हमने ले लिया है एक कटोरी मैदा। एक कटोरी मैदा के लिए हमने ले लिया आधा कटोरी, आधा कटोरी से कम, मतलब वन फोर्थ कटोरी हमने इसमें दही ले लिया। दोनों चीज़ों को मिक्स कर लेंगे। इसमें बहुत ज़्यादा सामग्री की ज़रूरत नहीं होती है। अब हमने ले लिया है इसमें one teaspoon baking powder. Baking soda नहीं यूज करना हमें, बेकिंग पाउडर यूज़ करना है। बेकिंग पाउडर हम इसलिए यूज़ करेंगे क्योंकि इससे हमारी जो वो है जलेबी बहुत ज़्यादा क्रिस्पी होगी। बस इसमें हम कितना बेकिंग सोडा यूज़ करेंगे, एकदम समझ लीजिए एक चुटकी के बराबर हम इसमें यूज़ करेंगे। बाकी हम इसमें बेकिंग पाउडर का इस्तेमाल करेंगे। अब सभी चीज़ों को अच्छे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और मिक्स करने के बाद इसमें थोड़ा थोड़ा सा पानी डालते हुए एक सॉफ्ट जैसे पेस्ट होता है, जैसे पकौड़ी का पेस्ट होता है, उस तरीके से हम इसको बनाकर तैयार करेंगे। इसको सबसे मेन इसमें होता है कि इसे आप कितनी देर तक अच्छे से फेंटते हैं। इसे मेन फेंटने में ही अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसमें लम्स नहीं पड़ने चाहिए और बस थोड़ा थोड़ा सा पानी डालिएगा, क्योंकि एक साथ पानी डालने में क्या होगा कि हमारा बैटर बहुत ज़्यादा गीला हो जाएगा। हमें बैटर को ना बहुत गीला करना है और ना बहुत एक परफेक्ट बैटर इसका बनाकर तैयार करना है। तो आप देखिएगा कि इसमें हम कितना किस तरीके से इसका बैटर हम बनाएंगे। जब हम चम्मच से इसको उठाएंगे ना तो ये एक फ्लो में गिरना चाहिए। और आप इसको थोड़ी देर तक ऐसे ही लगातार अगर फेंट फेंटते रहेंगे, मिक्स करते रहेंगे तो जो है इसका बैटर बहुत एकदम परफेक्ट बनकर तैयार हो जाएगा। और ये बहुत ही, क्योंकि इसमें हमने बेकिंग पाउडर का भी यूज़ किया है, तो ये अब इधर एक बार अपनी चाशनी चेक कर लेते हैं। चाशनी हमारी लगभग पक गई है, तो इसमें हम डाल देंगे फूड कलर, क्योंकि जलेबी है तो कलर का इस्तेमाल तो हम लोग करेंगे ही। अगर आप चाहें तो इसको स्किप कर सकते हैं, ये बिल्कुल इम्पॉर्टेंट मतलब ये नहीं है कि बिना कलर के आप नहीं बना सकते। आप घर में खाने के लिए बना रहे हैं तो अगर आपके पास कलर नहीं है तो आप इसको स्किप कर सकते हैं। अब इसके लिए हमें चाशनी कितनी चाहिए, जैसे रसगुल्ले की चाशनी होती है, काला जाम की चाशनी होती है, उससे हल्की सी गाढ़ी। अगर हम दोनों हाथों के बीच में इसे करते हैं तो हल्का सा तार बनना चाहिए। हमें पूरा एक तार की चाशनी नहीं बनानी है। बस इसमें हल्का सा तार हमें महसूस होना चाहिए कि हाँ ये चिपक रही है, इसमें हल्का सा तार बन रहा है। तो ये देखिए आप, हम इसे एक बार और चेक करते हैं। ये आप देख सकते हैं इसमें हल्का सा तार बन सक, बन रहा है। बस आपको इतनी ही गाढ़ी चाशनी चाहिए और इसके बाद हम इसकी फ्लेम को बंद कर देंगे। इधर हमारा बैटर भी बनकर तैयार हो गया है। इसे हमने अच्छे से फेंट लिया था और फेंट कर पाँच से सात मिनट रेस्ट के लिए रख दिया था। आप देख सकते हैं कि ये किस तरह से गिर रहा है। अब हम एक कोई भी, अगर आपके पास कोन है जलेबी बनाने वाली तो उसमें आप बनाइए। अगर नहीं है तो आप दूध के पैकेट में डालकर, जो पैकेट वाला दूध आता है या कोई भी ऐसी पन्नी, उसमें डालकर और एक छोटा सा उसमें होल करके उससे भी इजली आप इसको बना सकते हैं। ये हमारे पास एक बॉटल पड़ी थी तो हम इससे बना रहे हैं। अब ले लेंगे कढ़ाई में तेल। तेल को हमें इतना गर्म करना है कि तेल ना बहुत ज़्यादा गर्म होना चाहिए, ना बहुत एकदम ये नहीं कि जलेबी डालते ही जलने लगे, इतना गर्म भी नहीं होना चाहिए और इतना कम गर्म भी नहीं होना चाहिए कि जलेबी हमारी नीचे बैठ जाए। जलेबी जब हम इसमें तेल में डालें तो उठ के तुरंत ऊपर आ जाए। बस हमें इतना गर्म तेल चाहिए। साइज़ आप अपने अकॉर्डिंग मैनेज कर सकते हैं, आप चाहें तो एकदम गोल साइज़ का बना सकते हैं। देखिए, जो लोग अक्सर हलवाई लोगों की इसलिए एकदम परफेक्ट साइज़ आती है क्योंकि वो हमेशा बनाते रहते हैं। हम लोग कभी कभार बनाते हैं, इसलिए एकदम परफेक्ट साइज़ नहीं आता है इसका। तो बनाते बनाते साइज़ परफेक्ट आना चाहिए, हमें तो स्वाद से मतलब है। हाँ और एक बात है कि जब हम जलेबी डालेंगे तो डालते समय हमारी गैस की फ्लेम हल्की स्लो होनी चाहिए, क्योंकि उससे क्या होता है कि हम जलेबी को अच्छे जैसे डालते फिर वो जलने लगती है, मैनेज नहीं कर पाते हैं और जैसे ही तेल में पड़ जाएगी उसके बाद हम फ्लेम को तेज़ कर देंगे और उलट पलट कर क्रिस्पी होने तक पका लेंगे। आप चाहें तो बैटर में भी कलर डाल सकते हैं, उससे इसका कलर और अच्छा आएगा क्योंकि हलवाई लोग डालते हैं तो इसका कलर और ही अच्छा आता है। हमने नहीं ऐड किया क्योंकि हमें घर के यूज़ के लिए बनानी थी, हमने सिर्फ चाशनी में ऐड किया। अब इसी तरह सारी जलेबी को बना लेंगे और बना बनाकर चाशनी में ऐड करते जाएँगे। चाशनी में हमें इसे बहुत ज़्यादा देर तक नहीं रखना है, बस हमें इसे चाशनी में डालना है और डालने के एक मिनट के बाद उसे एक मिनट तक उलट पलट कर उसके अंदर चाशनी आ जाएगी, उसके बाद निकाल कर इसे एक प्लेट में रखते जाना है। अब एक दो बैच और बना लें, उसके बाद फिर आपको दिखाते हैं कि हम इसे कैसे चाशनी में डिप कर रहे हैं।
इसी तरह हमने दूसरी बैच की भी डाल दी है। अब इसे भी हम उलट पलट कर अच्छे से बना लेंगे, सेक लेंगे। अच्छा इसमें गैस की फ्लेम बहुत ज़्यादा मायने रखती है कि आपका जो तेल है वो कितना गर्म है, ज़्यादा गर्म है, कम गर्म है। अगर तेल नहीं गर्म होगा तो आपकी जलेबी अच्छे से फूलेगी नहीं। तो फ्लेम का भी आप गैस की फ्लेम का भी ध्यान दीजिए और बहुत तेज़ रहेगा तो डालते ही जल जाएगी। तो इस चीज़ को आपको ध्यान देना होगा। अब ये जलेबी भी हमारी पक गई है, इसको भी निकाल लेते हैं और इसी तरह हम चाशनी में डालकर उलट पलट कर एक मिनट तक इसको ऐसे ही मिक्स करेंगे और उसके बाद निकालें। ये जलेबी अगर आप घंटों रख देंगे, दो घंटे, चार घंटे छः घंटे, तब भी ये आपकी सॉफ्ट नहीं होगी और बहुत ही क्रिस्पी बनकर तैयार होगी। अगर आप इसमें बेकिंग सोडा का यूज़ करते तो आपकी जलेबी जो है थोड़ी देर रखने के बाद सॉगी हो जाती मतलब बहुत सॉफ्ट सी जैसे हो जाती ना, उस तरह से हो जाती। तो इसलिए हमने इसमें बेकिंग पाउडर का इस्तेमाल किया है और आप भी कोशिश करिएगा वही यूज़ करिएगा। और आप देख सकते हैं कि एक कप मैदे से हमने कितनी ढेर सारी जलेबी बनाकर तैयार कर ली है। और चीनी के भी बहुत ज़्यादा इसमें ये देख सकते हैं आप कितनी सारी और क्रिस्पी भी बहुत ज़्यादा बनी है और बहुत अच्छे से रसीली है। तो आप भी बनाइए और इन्जॉय करिए अपनी फैमिली के साथ। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और अपना प्यार हमारे ऊपर ऐसे ही बनाए रखिए। मिलते हैं आप सभी से फिर एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए take care and bye bye. और हाँ, अगर आप इस रेसिपी को फॉलो करते हैं और बनाते हैं तो प्लीज़ हमारे साथ ज़रूर इस रेसिपी को शेयर करिएगा कि आपकी जलेबी कैसे बनकर तैयार हुई। हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर कर ज़रूर बताइएगा।